आज दोस्तों मैं आपको ऐसा फेस पैक बताने जा रही हूँ कि शादी पार्टी किसी भी फंक्शन में जाने से पहले आप लगा लीजिए। वीक में अगर आप जो है तीन बार लगाते हैं तो आप देखेंगे ना कि आप पार्लर का रास्ता पूरी तरीके से दोस्तों भूल जाएंगे, ठीक है। बहुत ही बेस्ट फेस पैक आज आपको बताने जा रही हूँ। सिंपल मत समझिएगा, बिल्कुल मतलब नेचुरल है एकदम पूरी तरीके से। एक कटोरी लीजिए आप, उसके बाद आपको इसमें जो पहली चीज आपको डालनी होगी, आप चाहे कांच की कटोरी लें चाहे मतलब स्टील के लिए, ठीक है। पहली चीज मैं इसमें लूंगी मुलेठी पाउडर। मुलेठी पाउडर एक ऐसी चीज है कि सिर्फ चेहरे में नहीं लगाना चाहिए, चेहरे में तो लगाना ही चाहिए, पर इसको एक चम्मच पानी में डालकर घोलकर पीना भी शुरू करिए आप। ये शायद ही आपको किसी ने बताया हो। अगर आपके चेहरे में रौनक नहीं तो मुलेठी पाउडर डाल करके पीना शुरू करिए और उसमें आंवला पाउडर भी डाल लीजिए, ठीक है। चलिए अभी तो फेस पैक बता रही हूँ। एक चम्मच से दो चम्मच भर करके मुलेठी पाउडर आपको इसमें लेना है। रंगत को निखारता है, कलर को एकदम फेयर करता है। pigmentation झाइयां जिसके हैं वो मुलेठी पाउडर लगाना शुरू करो। और दूसरी चीज मसूर की दाल। ये मसूर की दाल है, मार्केट से आई है, लेकिन ये सीली होती है। जब मतलब मार्केट से लेकर आइए, इसको धूप में डालिए, उसके बाद पाउडर बनाइएगा, नहीं चोकर ज्यादा बन जाता है और पाउडर बारीक नहीं बन पाता। और पाउडर कैसा चाहिए, बिल्कुल बारीक चाहिए ताकि कण ना हो और अपने जो चेहरे में लगाया जाए ना तो वो जैसे हल्का सा मसाज किया जाए ना तो उसमें कोई चेहरे पे कोई रगड़ नहीं आनी चाहिए, ठीक है। ये है मसूर की दाल। जब घर पे पीसेंगे तो इसे आपको थोड़ा व्हाइट लग रहा है, लेकिन पीसेंगे तो ऐसे ही कलर आएगा उसमें, ठीक है। तो मसूर के दाल का पाउडर पीस के जरूर रख लीजिए और एक मुलेठी पाउडर आप कहीं भी मिल जाएगा। दो चीज तो समझ लीजिए काबिल तारीफ है चेहरे के लिए, pigmentation के लिए, रंग को फेयर करने के लिए। दोनों सिंपल लग रहे होंगे, लेकिन दोनों से बढ़ करके कोई चीज चेहरे के लिए हो नहीं सकती। तीसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है भैया, संतरे का जो छिलका होता है ना, ऑरेंज पील पाउडर, ये डालिए, ठीक है। विटामिन सी, भर भर के विटामिन सी इसमें होता है, चेहरे की रंगत को एकदम निखार देता है, निखारता है, क्योंकि इसमें एक ब्लीच होता है, विटामिन सी बहुत ज्यादा होता है और जिस चीज में विटामिन सी होता है वो चेहरे को निखारेगा ही निखारेगा। बढ़िया दही लीजिए दो चम्मच, ठीक है। थोड़ा सा लेमन एक सौ दो, एक से दो बूंद लूंगी, ज्यादा नहीं लेना है। अगर आपको सूट नहीं करता है तो आप इसको मत लीजिए, मुझे सूट कर जाता है तो मैं ले ले रही हूँ, क्योंकि इससे चेहरा बड़ा साफ साफ सा लगता है और दाग धब्बों को काटने में बड़ी मदद करता है, ठीक है। अब इसमें अगर सूखा लगे तो गुलाब जल डालिएगा, सूखा लगे तो आलू का पानी डाल दीजिएगा। मैं आलू आज नहीं डाल रही हूँ, वैसे तो मेरा बहुत फेवरेट है आलू, ठीक है, लेकिन बहुत हो गया आलू का फेस पैक ना, तो आज मैं आलू बिल्कुल भी नहीं डालूंगी। और इसको मिक्स करिए, इसको पतला नहीं बनाना है, थोड़ा सा थिक थिक रहे ताकि चूहे बहे नहीं, आप आराम से लगा करके काम भी कर सकें। दोस्तों ये आपको सिंपल लग रहा होगा कि ये, लेकिन दो चीज, दो चीज क्या तीन चीज इसमें बहुत ही मेन है, तीनों चीज मैंने इसमें ऐड किया है दोस्तों। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगी कि वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, फॉलो करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। अब देखिए ये बन चुका है। चेहरे को साफ करने के बाद आप इसको लगाएंगे और अगर थोड़ा सा सूखा लगे तो इसमें आप गुलाब जल दोस्तों डाल सकते हैं। धीमे धीमे हाथों पे मसाज करें। अगर आपको कहीं जल्दी जाना है, शादी पार्टी आपकी बिल्कुल करीब है और आपके पास सिर्फ एक वीक बचा है, तो आप दोनों टाइम लगाएं, ठीक है। इसमें कोई केमिकल ऐसी चीज नहीं है जो आपके चेहरे पे सूट नहीं करेगा। दोनों टाइम लगाएं और लगाने के बाद अपना हल्का हल्का मसाज करें। उसके बाद आप जो है अपने चेहरे पे तेल, जो नारियल तेल होता है या बादाम का तेल होता है, रात में सोने से पहले अपने चेहरे पे डेली मसाज किया करें। और जो बर्फ होता ना, आइस, जो आइस क्यूब होती है, उसको रुमाल पे लपेट करके उससे मसाज करें, या तो उसमें अपना मुंह जो है बर्फ का पानी ले लीजिए कटोरे में, अपने चेहरे को उसी में डिप करिए। इससे चेहरे में एकदम ग्लो आता है, pigmentation, क्योंकि चेहरे पे झुंझुनाहट होती है जब बर्फ का मसाज लिया जाता है, ठीक है, झुंझुनाहट, तो इससे pigmentation पे बहुत तेजी से असर पड़ता है। आपको शायद किसी ने नहीं बताया, लेकिन मैं बता रही हूं कि बर्फ जो है, अभी गर्मियां आ गई हैं, आप लेना शुरू करें, पानी में डालिए, उसी में चेहरे को डिप करिए, बस।